दोस्तों, दिल्ली विधानसभा चुनाव के बाद जैसा कि आप सभी को पता है, अब बारी आ चुकी है बिहार विधानसभा की। दोस्तों, बिहार की विधानसभा चुनाव के लिए चुनाव के प्रचार प्रसार काफ़ी तेज हो गए हैं, जहां एक तरफ JDU RJD एक दूसरे के ऊपर हावी होते हुए नजर आ रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ BJP अपनी ताकत झोंक दे रही है। और आपको बता दूं कि बिहार चुनाव नवंबर में होने वाले हैं, तो इसलिए आज हम आपके सामने रखने वाले हैं बिहार की टोटल 243 सीटों का सबसे बड़ा opinion poll. दोस्तों, इस opinion poll के जरिए आपको ये पता चल जाएगा कि आने वाले दिनों में बिहार का किंग कौन बनेगा। दोस्तों, अगर 2015 के चुनाव रिजल्ट पर नजर डालें तो JDU के पास 70 सीटें थी और BJP के पास चौवन और एलजेपी के पास दो और इंडिपेंडेंट चार और RJD के पास 80 और CONGRESS के पास 26, सीपीआई के पास तीन और एचएम के पास एक, एमआईएम के पास एक और इंडिपेंडेंट एक, जो कि अपोजिशन में है। वहीं दूसरी तरफ JDU, BJP, एलजेपी और इंडिपेंडेंट मिलकर के अभी सरकार में है। लेकिन क्या जिस तरह से JDU ने RJD से नाता तोड़ा है, उसका खामियाजा उसको भुगतना पड़ेगा या फिर एक बार फिर बिहार की जनता JDU BJP का साथ देगी, इसके आंकड़े आगे आपको पता चल जाएंगे। लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करेंगे, अगर आपको भी लगता है कि हमारे देश में होने वाले सभी चुनाव ईवीएम से ना होकर के बैलेट पेपर से होने चाहिए, तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों, हम आपके सामने रखते हैं बिहार की 243 सीटों का सबसे बड़ा opinion poll. दोस्तों, इस जो सैंपल है वो 15,000 से ज़्यादा है। तो चलिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं मुख्यमंत्री पद की। सबसे पहली पसंद और सबसे ज़्यादा पसंद में कौन नेता आता है? दोस्तों, तेजस्वी यादव की अगर बात करें तो 44% लोग तेजस्वी यादव को बिहार का मुख्यमंत्री देखना चाहते हैं। वहीं Nitish kumar को 45% और सुशील मोदी जो BJP के हैं उनको 9% लोग ही चाहते हैं कि वो बिहार के मुख्यमंत्री बने। तो चलिए अब हम आपके सामने रखने वाले हैं सीटों के आंकड़े। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं RJD की, जो सबसे बड़ी पार्टी है। RJD के खाते में 90 सीटें जा रही हैं इस बार दोस्तों, और वहीं JDU के खाते में 55 और BJP के खाते में 50 और एलजेपी के खाते में 2। और वहीं बात करें CONGRESS पार्टी की, तो CONGRESS पार्टी के खाते में 30 सीटें जाएंगी। वहीं अदर के खाते में 14 और आरएलएसपी के खाते में 2 सीटें जा सकती हैं इस बार बिहार के विधानसभा चुनाव में। आपके हिसाब से किसको कितनी सीटें मिले, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।